हेलो फ्रेंड्स, और आज हम लोग बात करेंगे लेट्स क्रैक द NEET की। और यहाँ पे हम लोग दूसरे सेक्शन पे आ जाए हैं, एनसीईआरटी के दूसरे सेक्शन पे, जो आपका है diversity in the living world की हम लोग बात करेंगे यहाँ पे। तो ये जो diversity है इसका मतलब है फॉर्म्स, डिफरेंट फॉर्म्स। और चूंकि हम बायोलॉजी की बात कर रहे हैं तो हम बात करेंगे biodiversity की। और biodiversity में जो बायो शब्द है उसका अर्थ है लाइफ या लिविंग थिंग्स, और diversity का मतलब होता है फॉर्म्स। यहाँ पे हम बात कर रहे हैं biodiversity की, इस पूरी दुनिया पे कितने number and types of organism है। एनसीईआरटी कहती है कि भाई number and types of organisms in this earth, इस पूरे अर्थ पे कितने नंबर हैं, कितने टाइप्स हैं, कितने वैरायटी ऑफ ऑर्गेनिजम्स हैं। जैसे फॉर एग्जांपल अलगी है, फंजाई है, bryophyta, pteridophyta, gymnosperm, chordata, non chordata and micro organisms की हम बात करते हैं। तो हम ये कहते हैं कि भाई इतनी बड़े उसको देखना एक आसान काम नहीं है। तो एक ऑर्गेनाइजेशन इसमें काम करती है which is your international organisation, जिसका नाम है IUCN, जिसको हम कहते हैं international union for conservation of nature and natural resources. ठीक है, जिसने तकरीबन 1.7 से 1.8 मिलियन ऑर्गेनिजम्स को आइडेंटिफाई किया। ठीक है, इतनों को आइडेंटिफाई किया और इसमें जो एनिमल्स को इन्होंने देखा वो लगभग आपका 1.2 मिलियन और प्लांट्स में आपका 0.5 मिलियन। तो आप इसमें देख सकते हैं आंकड़ों से कि ये जो आपका पॉइंट वन पॉइंट टू मिलियन है और 0.5 मिलियन है, इसमें प्लांट्स का कम आंकड़ा है, रिसर्च इस पर कम हुआ है इसका मतलब। और यहाँ पे एनिमल्स 1.2 मिलियन है। क्वेश्चन आपका यहाँ से आता है कि कौन सी ऑर्गेनाइजेशन ने इसको दिया और कितना इसका करंट वो है। तो 1.7 से 1.8 मिलियन एनसीईआरटी ने दिया हुआ है, जबकि थोड़ा सा हम आपको बताएंगे, बट अगर आपके क्वेश्चन में आता है कि ये क्या है तो आप यही लिखोगे। 1.9 तक पहुंच गया है। तो आप लेकिन कंफ्यूज मत होइए, 1.7 से 1.8 मिलियन, मिलियन एक मिलियन जो होता है वो लगभग 10 लाख यानी ten to the power of six. और अगर हम बिलियन की बात करें, जैसे हमारा जो अर्थ ओरिजिनेट हुआ था वो 3.2 बिलियन ईयर्स अगो हुआ था, यानी कि बिलियन की अगर हम बात करते हैं तो ten to the power of nine यानी 100 करोड़, 100 करोड़ की हम बात करते हैं। ठीक है, तो हम बात कर रहे थे कि diversity लिविंग वर्ल्ड के अंदर, लिविंग ऑर्गेनिजम्स के अंदर, और इसमें हमने देखा कि 1.7 से 1.8 मिलियन। अब देखिए यहीं पे NEET का क्वेश्चन आता है, ये आपके NEET का क्वेश्चन है तो ये यूनिट चेंज कर सकते हैं, इसको बिलियन कर सकते हैं या ट्रिलियन कर सकते हैं, तो आप ध्यान रखिएगा कि ये मिलियन में आपको मेजर करना है। अच्छा, तो इस आंकड़ों से देखिए यहाँ पे 1.2 मिलियन आपका एनिमल है और इस 1.2 मिलियन एनिमल में जो सबसे ज़्यादा इसमें हमने देखा कि जो हमारा इंसेक्टा है, इंसेक्टा के अंदर जो हमने देखा कि दस लाख पच्चीस हजार इतनी आपकी स्पीशीज़ आइडेंटिफाइड है। इतने सारे अगर हम देखें कि इतने सारे इंसेक्ट्स आपके आइडेंटिफाइड है पूरे एनिमलिया किंगडम की अगर हम बात करें, इसका मतलब ये है कि इनके पास ज़रूर कुछ ना कुछ ऐसा ख़ास है जिसकी वजह से ये बहुत ज़्यादा डाइवर्स हैबिटेट्स में अपने आप को रख लेते हैं, अडेप्ट कर लेते हैं, ठीक है। तो इनके अंदर क्या होता है, क्वेश्चन पूछा भी गया है कि भाई इंसेक्ट्स क्यों इतने ज़्यादा, तो भाई इसमें जो एक्सोस्केलेटन होता है, एक्सोस्केलेटन के अंदर क्या होता है, काइटिन होता है। काइटिन एक पॉलीसेकेराइड है जो कि नाइट्रोजन कंटेनिंग होता है। तो ये जो होता है इम्परवियस टू वाटर होता है, यानी वाटर को अपने अंदर एंट्री नहीं देता है, और इस वजह से जो इंसेक्ट्स होते हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा क्लाइमेट में अडेप्ट कर लेते हैं, सर्वाइव कर लेते हैं, ठीक है। तो इस वजह से ये जो आपका जो पॉपुलेशन है इंसेक्ट्स की वो ten lakh twenty five thousand के तकरीबन है। अब हम बात करते हैं कि भाई ये जो पूरे लिविंग वर्ल्ड है, लिविंग ऑर्गेनाइजेशन, इतनी diversity है, इतने डिफरेंट फॉर्म्स, नई नई स्पीशीज़ बन रही है, नई नई प्रजातियां बन रही है, ऐसा क्यों हो रहा है? देखिए इसका सबसे बड़ा कारण है कि क्यों, why new species and so much diversity is there in the animals और the plants, animal living things में, लिविंग वर्ल्ड में, वो इसलिए है क्योंकि यहाँ पे जेनेटिक, जेनेटिक वेरिएशंस, ठीक है, इसका मतलब क्या है कि इन वेरिएशंस की वजह से इनके अंदर अडेप्टेबिलिटी आ जा रही है, ठीक है, अडेप्टेबिलिटी इनके अंदर जेनेटिक, जो जब भी हम जानते हैं, हमने मियोसिस पढ़ा है और उसमें हम लोग जानते हैं कि जीन्स का एक्सचेंज होता है, क्रॉसिंग ओवर होती है, नए फॉर्म्स बनते हैं, नए कैरेक्टर्स बनते हैं। तो ऐसे स्थिति में जेनेटिक वेरिएशन होने की वजह से जो हमारे लिविंग बींग्स हैं वो किसी पर्टिकुलर क्लाइमेट में अपने आप को धीरे-धीरे वेरिएशंस को इकट्ठा करते हुए अडेप्ट कर लेते हैं। और यही इवोल्यूशन में आपने पढ़ा था, जब आप नियो सिस्टमैटिक्स में जाएंगे तो आप ये देखेंगे कि आ, किस तरह से टेक्सोनॉमी प्लस फाइलोजेनेटिक प्लस आपका जेनेटिक कॉम्बिनेशन होने की वजह से नई नई स्पीशीज़ का फॉर्मेशन हुआ। तो यहाँ पे हम बात कर रहे थे biodiversity की, हमने बात की IUCN की, और हमने देखा कि आ, किस तरीके से ये चीज़ें आगे बढ़ी। और biodiversity में हम आपको एक बात बता दें जिसको हम इकोलॉजी में थोड़ा सा विस्तृत तरीके से पढ़ेंगे, लेकिन फिर भी हम आपको एक थोड़ा सा ओवरव्यू दे दे रहे हैं यहाँ पे कि जो biodiversity है वो तीन तरह की होती है, alpha, beta and omega, alpha alpha beta and omega, ठीक है। इसमें अल्फा को हम याद रखने के लिए कह सकते हैं कि विद इन, ये बिटवीन एंड ओमेगा आपका है होल एज अ होल। तो इसमें जनरली हम एक कैरेक्टर लेते हैं और जनरली हम मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर लेते हैं और यहाँ पे हम दो तीन कैरेक्टर्स लेते हैं, जैसे एनाटॉमी, साइटो साइटोटॉक्सोनॉमी या और भी सब एनाटॉमी और भी बहुत सारे कैरेक्टर्स। इसमें हम बेसिकली एज अ होल पूरे कैरेक्टर्स को लेके जेनेटिक कॉम्बिनेशन को भी लेके चलते हैं। तो अगले सेक्शन में हम देखेंगे कि किस तरीके से ICBN, ICZN और इन सबने नॉमेनक्लेचर और टेक्सोनॉमी की बात करेंगे। Thank you.